हाँ तो नमस्कार दोस्तों, केम छो, क्या हालचाल, स्वागत करता हूँ KAMALDNP के इस चैनल में आप सबका। दोस्तों मेरा नाम है राजकमल। तो यार फाइनली गाइस आज का जो टॉपिक है ना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप स्टूडेंट हो तब भी आपको देखना चाहिए, अगर आप स्टूडेंट नहीं हो, कोई काम कर रहे हो, कोई हाउस वाइफ हो, आप कुछ भी आप कर रहे हो गाइस, सबके लिए ज़रूरी है। तो गाइस फाइनली गाइस मैं आज आपको ये मिस्ट्री सॉल्व करने वाला हूँ। जो पेप्सी का जो बोतल आप जो देख रहे हो मेरे पास, ये जो पेप्सी का जो बोतल है ना, इसको बहुत सारे वीडियो में देखा होगा कि बहुत लोगों ने बोला है कि इसकी एसिड की मात्रा
जो वैज्ञानिक इस पर रिसर्च करते हैं ना, वो कहते हैं कि सात साल पेप्सी पियो तो अंतड़ियों में कैंसर हो जाएगा, पाँच साल पियो तो नपुंसकता आ जाएगी। वैज्ञानिक तो बोलते हैं कि एक इंजेक्शन पेप्सी ब्लड में लगाओ तो हृदयघात की संभावना पैदा हो जाए। कई वैज्ञानिकों ने यह सिद्ध किया है कि गर्भवती माँ अगर coca cola पी ले तो गर्भ में बच्चा विकलांग पैदा हो। आंख में पेप्सी कोक डाल दिया तो आंखों की रोशनी चली जाए, दांत डाल दिया तो दांत गायब हो जाता है। अभी ये कोई पीने की चीज मत पियो। अपने पास बहुत कुछ है पीने के लिए, संतरे का रस, मौसमी का रस, नींबू की शिकंजी, नारियल का पानी, दही की लस्सी, गाय का दूध, कुछ नहीं मिले तो घड़े का पानी।
बहुत ज़्यादा है, ये पीने योग्य नहीं है। तो ये हम लोग क्लियर करेंगे कि ये सचमुच पीने योग्य है कि नहीं है, या तो कितना मात्रा हम लोग ले सकते हैं पूरे साल में, पूरे छः महीने में, या कितना समय इसको पी सकते भी हैं कि नहीं पी सकते, क्या है इसके बारे में पूरी डिटेल्स बता दूँ, बता देने वाला हूँ आपको मैं, ठीक है। उसके बाद गाइस मेरे पास एक है ये ये एक हार्पिक का ये सैंपल रखा है, हार्पिक ही मैंने इसमें डाल के रखा है। ये हार्पिक मैं आपको दिखाऊंगा कि ये सचमुच ये हार्पिक से इसकी तुलना करके दिखाऊंगा इस पेप्सी वाले की, ठीक है। तो ये मैं cold drink आपको दिखाऊंगा, ठीक है। इसके साथ साथ गाइस मैंने ले रखा है ये पानी, सिंपल पानी है मेरे पास जो हैंडपम्प का होता है। और गाइस इसके अलावा मेरे पास एक बरसात का पानी है। और गाइस इसके अलावा मेरे पास एक है जो गंदा पानी है, मेरे पास नाले का पानी नहीं था तो मैंने ये गंदा पानी ले लिया है। और इसके अलावा मेरे पास है एक और भी जो चीज़ें हैं, अगर वो हमारे बॉडी पे चली जाती हैं या उस पर अगर वो हमारे पेट में चली जाए तो उसका क्या दुष्प्रभाव दुष्परिणाम होगा, मैं आपको वो भी बताने वाला हूँ। तो ये कैसे जानेंगे, इसके लिए हम लोग को पता करना होगा इसकी पीएच वैल्यू कितनी है। पीएच वैल्यू से हम लोग जान सकते हैं कि हमारे शरीर, हमारे बॉडी को प्रोडक्ट है वो कितना नुकसानदेह हो सकता है। तो ये सब चीज़ हम लोग जानेंगे कैसे ये पॉसिबल है। कैसे हमारे पास एक लिटमस पेपर है जिसकी मदद से हम लोग ये जान सकते हैं, ठीक है। मार्केट में बहुत सस्ता मिलता है, लेकिन इसकी मिस्ट्री क्या है और ये पीएच वैल्यू क्या होती है, ठीक है। तो इसके बारे में आप समझ सकते हो कि ये पीएच वैल्यू क्या होती है। पहले मैं आपको वो समझा देता हूँ, एक थोड़ा सा ये वीडियो पहले समझ लो आप।
पीएच वैल्यू एक माप है जिसका उपयोग द्रव्यों और विलयनों के तत्वों की आकर्षण शक्ति की मापन के लिए किया जाता है। पीएच स्केल एक अंशक स्केल होता है जिसमें सबसे छोटा मान शून्य और सबसे बड़ा मान चौदह होता है और यहाँ पर सात एक न्यूट्रल मान को दर्शाता है।
पीएच के मान निम्नलिखित तरीके से होते हैं। पीएच शून्य से छः तक इस रेंज में मानवीय आंत, तंबाकू, धूम्रपान और बैटरियां की तरह अम्लीय द्रव्य होते हैं, जो अम्लीय एसिडिक होते हैं। पीएच सात यह न्यूट्रल पीएच होता है, जिसे पानी के तरह माना जाता है। पीएच आठ से चौदह तक इस रेंज में साबुन, कैस्टिल सोप और अन्य क्षारीय द्रव्य होते हैं, जो क्षारीय बेसिक होते हैं। पीएच मान द्रव्यों के रासायनिक स्वभाव को दर्शाता है और यह उनकी रासायनिक गुणों को समझने में मदद करता है। पीएच मान का सही नियंत्रण अत्यधिक या अत्यधिक क्षारीय या अम्लीय द्रव्यों की विचारणा और उनके उपयोग के लिए महत्वपूर्ण हो सकता है, जैसे कि पानी के पीने जगह, खाद्य पदार्थों के बनाने में और औषधियों के तैयार करने में।
ओके, तो फाइनली आपने गाइस ये पीएच वैल्यू तो समझ ही लिया होगा। अभी जो पीएच वैल्यू आपने जो समझा है ना, देखो अभी क्या है कि इसमें मैं आपको डिस्प्ले में भी दे दूंगा, आपको इसकी डिटेल्स मिल जाएगी पीएच वैल्यू कैसे निकालते हैं और किस पीएच वैल्यू का मान कितना क्या होता है, तो ये मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो फाइनली गाइस ये अभी आप मेरे पास ये लिटमस पेपर देख रहे हो, मैं सभी के लिए काट लेता हूँ। मेरे पास लगभग I think ये छः पीस हैं, ठीक है, छः प्रोडक्ट मैं छः इसमें से निकाल लेता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया दो तीन, ठीक है, ये मैं थोड़ी सी इसमें से फाड़ लेता हूँ, ठीक है, और मैं इसमें से फाड़ने के बाद ओके मैं इसको यहाँ पर रख लेता हूँ। और गाइस यहाँ पे मैं एक एक करके आपको मैं दिखाने वाला हूँ। कैमरामैन थोड़ा सा यहाँ से पास लगेगा। देखिए अभी मैं आपको ये जो मेरे पास आप देख रही है सारे के सारे हो गए हैं, ठीक है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें पीएच वैल्यू किसकी कितनी आ रही है। मैं आपको ये एक है, ये मैं इसको निकाल लेता हूँ। देखो अभी इसमें देखना गाइस, ये आ गया है, ये आ गया है रेड, और ये जो रेड है मेरे ख्याल से ये आज की पीएच वैल्यू लगभग आ रही है आपकी तीन के बराबर इसमें आ रही है लगभग में। एक को रेट एकदम बिल्कुल भी, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा ओल्ड तरीका है पता करने का, तो इसलिए बहुत ज़्यादा एक्यूरेसी तो नहीं दे रहा है, बट फिर भी आपको ये बता दे रहा है कि लगभग तीन इसकी वैल्यू आ रही है। ओके, इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, तीन। आप ध्यान दीजिएगा इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, ध्यान दीजिएगा। ओके, तो फाइनली गाइस अभी मैं इसको भी थोड़ा पोंछ लेता हूँ हाथ, तो ये गंदा हो जा रहा है फिर भी। ओके, और गाइस इसके बाद हम लोग पता करने वाले हैं ये स्प्रे जो हमारे पास है, स्प्रे का हम लोग पता करेंगे। ओके, अभी स्प्रे पे हमारे जो जो हमारे लिटमस पेपर स्प्रे देख रहे हैं कि कोई भी कुछ खास असर नहीं समझ में आ रहा है इसमें। ओके, तो इसकी पीएच वैल्यू कुछ ज़्यादा नहीं है। ओके, ठीक है, अभी मेरे पास एक गंदा पानी है, इसको मैं कर लेता हूँ। ओके गाइस, इसका ये गंदा पानी है, इसका अभी अभी ये बहुत ज़्यादा गंदा पानी नहीं है, इसलिए इसमें हल्का हल्का हरापन आ गया है। तो मतलब इसकी जो पीएच वैल्यू है इसकी कम होती जा रही है, इसकी पीएच वैल्यू लगभग आ रही है इस समय एट के पास है, एट या नाइन के पास से आ रही है, ठीक है, एट और नाइन के पास। हालांकि और गंदा पानी होगा तो ये चौदह के पार भी चला जाएगा, ठीक है। तो गाइस एक हमारे पास ये निकल गया और हमारे पास गाइस है एक पानी, हम लोग पानी का भी निकाल लेते हैं। ये हमारे पास पहले बरसात का पानी है, मैं बरसात का पानी मैं दिखा देता हूँ आपको। बरसात का पानी हो गया मेरे पास ये, तो जिसकी पीएच वैल्यू बहुत ज़्यादा नहीं आ रही है, जिसकी पीएच वैल्यू लगभग मेरे ख्याल से एक आपकी आ रही है आ, ये पाँच के लगभग आ रही है गाइस, ये पाँच के लगभग गाइस आ रही है, जबकि इसके सात आनी चाहिए थी, ठीक है। तो बस ठीक है, फिर भी इसको थोड़ा बहुत पीने योग्य है ये। और इसके बाद है गाइस ये हो गया हमारा शुद्ध पानी, ठीक है, जिसमें कि ये पीएच वैल्यू जो है इसको आप देख सकते हैं, जिसकी वैल्यू लगभग सात के छः और सात के बीच में आ रही है, ठीक है। तो ये ठीक है, ये पानी पीने योग्य है काफ़ी। और देखिए जो बरसात वाला पानी था उसका भी देखिए अभी ये हमारी वैल्यू नहीं, सॉरी ये तो गंदा पानी का था, ओके, तो इसको तो अभी छोड़ ही देते हैं हम लोग। ओके गाइस, तो फिलहाल में इसको हम लोग यहाँ पर रखते हैं। और गाइस फाइनली हमारा आ गया पेप्सी वाला, हम लोग पेप्सी का भी देख लेते हैं कि पेप्सी की वैल्यू कितनी पीएच वैल्यू आ रही है। ओके, तो मैं यहाँ पे इसमें ये थोड़ा सा मैं डालूंगा, ठीक है। अभी देखो मैं इसको डालता हूँ और इसमें ये मैं निकाल देता हूँ डाल के। तो गाइस इसकी भी पीएच वैल्यू लगभग ना लाल आ रहा है इसमें, ठीक है। और इसकी भी पीएच वैल्यू आ रही है लगभग पाँच और तीन के बीच में, जबकि अगर इसको किसी डिजिटल मीटर से देखेंगे तो शायद तीन के भी ये नीचे चला जाए या तो तीन के लगभग चला जाएगा, ऐसा हो सकता है इसमें। बट गाइस ये फिर भी आपका ये जा रहा है तीन और हाँ, तीन पाँच और तीन के बीच में। तो फाइनली गाइस ये अभी देख सकते हो आप, अभी देख लो इसको, ठीक है। मैं डिस्प्ले पे एक बार इसका दे दूंगा सबका वैल्यू एक, ठीक है, आपको दिख जाएगा। तो यार गाइस फाइनली आप गाइस ये आपने समझा कि देखो अभी क्या हुआ इसके साथ, जो ये cold drink है ये पीने योग्य बिल्कुल भी नहीं है। इसकी जो पीएच वैल्यू है, आपने जो हार्पिक देखा था उस हार्पिक के लगभग में बराबर आ रही है। तो that means guys कि आपका ये इसको पी नहीं सकते हो आप। सो आपसे मिलता हूँ हमसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज़, जय हिंद, जय भारत।